बॉलिवूड के मिस्टर पर्फेक्शनिस्ट कहे जाने वाल एक्टर आमिर खान ने हाल ही में अपना त्रेपनवा जनम दिन बनाया है वैसे इन दिनों वो अपनी अपकामिंग फिल्म ठक्स ओफ हिंदुस्तान को लेकर भी खूब सुर्खियां बटोर रही है जानकारी के लिए बता दें कि इस फिल्म में वो बॉलिवूड के महनाएक अमिताब बच्चन के साथ नज़र आएंगे गौर तलब है कि हाल ही में शुटिंग सेट पर अमिताब बच्चन की तब्यत खराब हो गई थी हाला कि अब वो फिर से सेहत में सुधार होने के बाद शुटिंग के लिए लोट आए हैं वही मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो आमिर का कहना है कि उन्होंने अमित जी के साथ शुटिंग की और ये सच है कि उनके कंदे और पीठ में दर्द है लेकिन इस फिल्म में उनके लिए काफी मारधाड वाले सीन्स भी है और उन्हें लगता है कि अमित जी को कई सालों के बाद इस तरह के सीन्स करते हुए देखा जाएगा यही वज़ा है कि उनके लिए ये किर्दार वास्तव में बेख़त ही चलेंजिंग है और वो इसे बहुत अच्छी तरह से निभा रहे हैं साथ ही साथ आमिर खान ने ये भी बताया कि उनके कंदों और पीट में चोट लग गई थी और एक दिन पहले उनका दर्द बढ़ गया था लेकिन अब वो पहले से बहतर है बताते चलें कि विजर कृष्णा अचारिय के डारेक्शन में बने इस फिल्म में आमिर खान और बिग बी के साथ साथ बॉलेवर एक्ट्रेस केट्रीना कैफ और अभीनेत्री फातीमा सना शेख भी मुख्य भूमिकाओं में नजराएंगी डेश और दुनिया की ताजातरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले